आज की बात की शिरुवात दो बयानों के साथ करते हैं एक देश के सबसे बड़े लोकतंदर के मंदिर यानी संसद में हमारे संसस सहाब देवजी पटेर ने दिया और दूसरा प्रदेश के योडियेच मंतरी राजपाल सिंग शेखावत ने नयाये आपके द्वार के दोरान टोंक में दिया दोनों बयानों का आधार अवैद खनन था लेकिन बयान क्या थे पहले जरा सुनिये पिर आपको सुनाएंगे खनन का खलनायक कौन है आपने भी तेखा होगा जहां भी खनन होता है वहाँ गुंडे होते ही हैं अलग अलग जगा से गुंडे बुलाके जो किसान हैं उन किसानों को पट्टेडित कर रहे हैं मैं आपके माध्यम से सरकार से ये मांग कर रहा हूँ कि आप ऐसी कोई नीती बनाएं ये कोर्ट में बैठें जज है मैं जज का सम्मान कर रहा हूँ मैं कोई उनके वो टिपनी नहीं लेकिन एक चीज है अध्यक्स मोजया वो जजज कुछ भी आदेश देते हैं और जिसके करण वहाँ के लोगों का जीना दुल्लब हो जाए ऐसे आदेश में रोक लगाने के लिए हमें कुछ करना थी ये तो सांसस साहब ने कहा कि जहां अवैद खनन करने वालों के खिलाफ कारवाई होगी जो नियमों को तोड़ते हैं तो कहा कि जनता को नियम का पालन करना चाहिए लेकिन इस सब के बीच में खनन घूसकान के आरोपी अशोक सिंग्वी को सरकार की तरफ से बहाल करने की बाते वक्त वक्त पर आती रहती है फिलाल वो जेल में है और अब एक विधाय का ये कहना कि जमकर अवैद खनन करो मैंने मुख्या मंत्री से बात कर ली है ना कोई रोकेगा ना टोकेगा मतलब भला क्या निकालिया जाए जरा सुए पर आज मैं आप रहे खनत चहरो जो भी – आपका रहांत करो आज के लाद ये पिश्के रस्क्रे से तो मैंने अभया अजब करवा लिया है पर मैं आपको आज ख़ासत देते चहा면 कि आप एस्क आज के आज में में रहतो दृतारी में है अब है क्या है और अब है क्या है यह तो पहाली दाथ मुझे वोची से कोई बख्यों दी अब मैंने सीम सार्मा को विस्कुर जाज़े मैंने का कि आपको भी इस दीसे आपको बश्ब नहीं दगता अब हमागे पाथ इसके लागा रोजी वोटी का कोई चारा भी नहीं को राफ्ता भी नहीं है तो उन्हें मुझे आस्तर कर दिया कि यहां हुटी मेंगा भी पुली क्याई तो जो कि आप काम करते हो चाहिए तो जो करना है खुलकर करो अवैद घनन भी खुलकर करो कोई कुछ नहीं करेगा इस बयान के बाद आपको लगा होगा कि प्रदेश में अवैद घनन को लिकर क्या वाकई सरकार गंभीरे सवाल खड़ा हुआ होगा और अगर गंभीरे तो फिर बीजोपी और सरकार को बद्राम करने वाले विधायग पर अभी तक कोई कारवाई क्यों नहीं की गई क्या कारवाई ना करने का मतलब यह है कि जो विधायग ने कहा वही सच है बहराल कुछ ऐसा ही हाल प्रदेश के अंदर शराफ बंदी के मामले पर हो चला है जरा सुनिए पिछले तीन दिन में बीजेपी के तीन अलग-अलग विधायकों ने क्या कुछ बयान दिया इनमें से दो बाकाइदा मंत्री हैं यह भी सुनिए तो एक मंत्री साहब कहते हैं कि शराफ पीना मौले का धिकार है दूसरे कहते हैं कि सरकार को शराफ पसंद है और तीसरे मंत्री यहां पर कहते हैं कि देवता की कल्यूग में पत्थर के मूर्ती भी शराफ पीती है तो भला इसमें दिक्कत कहा है बैराल इन सब के बीच में अवैद खनन और शराब बंदी और इन से आगे बढ़ते हुए जीयस संधू आज उनको रिमांड पर लिया गया और एकलपटा मामले में आरोपी पूर्व आईएस जीयस संधू को जैपुर के एस भी कोट में पेश किया गया जा मामले की सुनवाई करते हुए कोट ने संधू को 16 माई तक के लिए पुलिस रिमांड में भेज दिया जोरान जीयस संधू ने जमानत के अर्जी भी लगाई जिसे कोट ने खारिज कर दिया आपको बता दे कि एकल पटा केस में जीयस संधू आरूपी है और इस मामले में काफी दिनों से जीयस संधू अंडरग्राउंड थे इस भी ने संधू के खलाफ लुक आउट नोटिस भी जारी किया था तो वैद गनो और ब्रिश्ट्रचार को लेकर सरकार कितनी गंभीर है ये आप उपर देख चुके हैं लेकिन प्रदेश के अंदर एक और मुद्दा है जिस पर हर बार गंभीरता की बात होती है लेकिन हर बार कारवाई सिर्फ दिखावा बन कर रह जाती है मामला अमानी शाहन नाले में होती जहरेली खेती का जेडिये ने एक बार फिर से कारवाई की ये रिपोर्टे की पिछले कई सालों से प्रदेश में जहरेली खेती होती है कई बार लोगों की जिंदियों को भी लील जाती है हाई कोड तक इस मामले में गंभेरता बरत चुका है और इन सब के बहुजूद एक बार फिर से अमानिशाह नाले की जद में जहरिली खेती शुरू हो चुकी है कोड के निर्देश मिले तो जेडिये प्रशासने अभियान शुरू कर दिया और जगतपुरा सित द्रवेवती नदी के बहाव शेत्र में अबैद रूप से गंदे पानी में उगाई जा रही सब्जियों को जेसीबी के मदद से हटाने की कारवाई को अंजाम दिया गया रामचंदरपुरा गाओं में नाले में पंप सेट के जरिये पानी जब कारवाई को इंजाम दिया गया तो कास्तकारों और पुलिस के भी जड़ाप हो गई पुलिस में जोरान कई कास्तकारों को राजकारय में बादा पहुचाने और शांती भंके आरोप में गरवतार कर लिया जोरान जेडिये ने कारवाई करते हुए उन पंप सेट को भी जब्त कर लिया जिनके मदद से वहाँ पर जहरेली खेती की जा रही थी लेकिन राजधानी के किस-किस इलाके में जहरेली खेती हो रही है ये भी आपको बताते हैं संगनेर, बूलरबांध, शिकारपुरा, चंदलाई, गोविंदपुरा, मुहाना, रामचंदपुरा, बिलवा, गोनेर, कानोता, कोटखावदा, खोनागोरियन और मानसुरवर थाने के कुछ इस्सों पर जहरेली सबजियों की खेती होती है इसके अलावा पानी पेज के आसपास भी जहरेली खेती होती है जिसके बारे में जेडिये का कहना है कि कारवाई जारी रही और जहां-जहां जहां जहरेली खेती की जा रही है वहां-वहां जल्द-जल्द कारवाई होगी चली उमीद करेंगे कि ये कारवाई खाना पूर्ती बन करना रह जाए जैपुर से योगेंदर पंचोली के साथ प्यरोर्पोर्ट समाचार प्लस मुद्दे कही है लेकिन इस सबके भी सवाल यही है कि क्या सरकार गंभीर है फिर चाहे मुद्दा विकास का हो सरकार गाउं में मुलभूत सुविधाय पहुचाने का विशक वादा हो और क्या वाकई में सरकार इन सब के लिए प्रतिबद है आपको धोलपुर का एक ऐसा गाउं दिखाते हैं जो लगता ही नहीं कि वो इसी प्रदीश का गाउं है भूलपुर सिले का वसेडी उपकंड का नक्ते का पुरा सांगोरी, खलगपुर, नागोरी, भादरी और हीरापुरा काउं और इनके लिए विकास की पट्री जिसके बारे में समझी नहीं पा रही कि विकास लेकर आई है या फिर विकास को रोक कर खड़ी है क्योंकि इन पट्रियों पर रेल नहीं, साइकल और मोटर साइकल चलती है जिन्दगी मानो रेंगती है और ऐसा इसलिए क्योंकि इन गाउं तक पहुचने का कोई रास्ता नहीं है हर किसी को जान हतेली पर रखकर इस पुल को पार करना पड़ता है ताकि अपने गाउं पहुच सके, या फिर गाउं से बासार और बच्चे स्कूल पहुच सके लेकिन बच्चों की इस पुल से गुजरते वक्त रुहु काप जाती है बच्चों की रुहु काप तिया तो वहीं बड़ों के हाल भी कुछ अच्छे नहीं है बुजर्गों के तबियत बिगड़ जाए या फिर महिला के प्रसव के पेड़ा हो हर दर्द की दवा के लिए जान हमेशा हतेली पर ही रहती है अमर्जेंसी केस कभी भी रात के समय बनता है एमबोलेंस के लिए हम फोन करते हैं जब नदी उफान पर आती है तो सारे गाउं के लोग या एक दरजन गाउं दो दरजन गाउं इदर से पूरा ही रास्ता बंद हो जाता है तब यहां से लोग वाग निकलते है तो रेलवे लाइन पर भी लग जाती है निकलने के लिए आदमी गर जाते है पानी के अंदर तो हमें भी निकालना उपर से उपर से पूदना पड़ता है उसमा निकालने के लिए अब जरा सोचिये जहां आज तक सड़क बन नहीं पाई वहांचे किस्सा वैवस्था आंगन बाड़ी केंडर नालिया और पानी के लिए टंकी भला कहा होगी यानि इन गाउं में 65 सालों से ना तो विकास पहुच पाया ना सड़क पहुच पाया और ना ही मुल्भूस वीधाएं पहुच पाया अगर कुछ पहुचा तो वह बस चुनाओं के दोरान राजनी था जो आए वादे किये वोट लिये और कभी लोट कर नहीं आए क्या वाकई विकास का यही पैमान है कि रेलबे ट्रैक पर साइकल चलेगी मोटर साइकल चलेगी जिन्दगी रेंगेगी और सुरज के पहली किरण से लेकर रात का अंधीरा हर पहर सिर्फ पेड़ा लेकर आएगा और कहर बनकर कब कौन सी समस्या जिन्दगियां लीले कोई नहीं जान पाएगा क्या वाकई सड़क बनाने के लिए छे दशकों का इंतिसार कम पड़ गया वो भी उस इलाके में जहां का वास्ता खुद मुक्य मंत्री से रहा हो दौलपूर से नीरष शेर्मा के साथ बियरोरफोर्ट समा 4 प्लस प्रदेश में मुद्दे बहुत हैं और इन सब के बीच में एक मुद्दा गाय का भी है तो क्या गायों के मुद्दे पर सरकार गंभीर है या फिर गंभीरता सिर्फ दिखा रही है या फिर दिखाना चाहती है ये सवाल उस वक्त खड़ा हुआ जब गोपालान मंत्री ने कहा कि जल्दी सर्वे करा कर हर जिले को अनुदान दे दिया जाएगा लेकिन जल्दी का मतलब क्या ये सवाल इसलिए क्योंकि अपरेल में ही आसमान से अंगारे बरसने शुरू हो चुके हैं हर दिन दरजनों गायों के मौत हो रही है तो फिर जल्दी का मतलब क्या है ये रिपर्ट देखिए प्रदेश में गर्मी ने इंसानों के जिंदगी को शिकंजे में कसना शुरू कर दिया है तो फिर ज़रा सोचिये जानवरों का हाल क्या होगा लेकिन जिस तरीके से सवाई माधोपूर के कोचर में गायों के मौते हुई सियासत गर्माई, कॉंग्रेस हमलावर हुई शायद इसके बाद बीजेपी हरकत में आ रही है क्योंकि जिस गाये के मुद्दे पर उसकी राज नीती ठीकी है अगर उसी मुद्दे पर वो खुद घिर जाए तो फिर सवाल सरकार के सोच पर भिखड़े हो जाते हैं शायद इसलिए गोपालन मंतरी कहते हैं कि प्रदेश सरकार सूबे की हर गोशाला का सर्वे करवा रही है बीशन गर्मी का हसास एपरेल की शुरुवात में यह हो चुका है और सर्वे मई के मिर तक भी नहीं हो पाया क्या वाकई इसके बाद यह कहा जाए कि सरकार और गोपालन विभाग गायों के मुद्दो पर गंभीर है क्यों ना वक्त पर सर्वे किया गया बैराला मंतरी कहते हैं कि अर जिले में चारा डीपों और पानी के लिए अनुदान दिया जाएगा यह अनुदान उन जिलों में भी दिया जाएगा जो आपदाग रस्त जिलों में शामिल नहीं है कमाल है बादा बड़ा है लेकिन अभी तो सर्वे ही पूरा नहीं हुआ लेकिन अगर मान भी लिया जाए कि अगले एक सब्ता में सर्वे पूरा हो जाएगा तो फिर भी इस महीने तक अनुदान हर जिले के गोशाला तक पहुच जाए उमीद ना के बराबर है यानि अप्रेल की आग सेकडों गायों को राग पहले ही कर चुकी है अम माई के अंगारे भी सेकडों गायों को मार देंगे लेकिन विभाग सर्वे और अनुदान के बात कहकर जता देगा कि वो गायों के मुद्देई और उनके मोतों के मामलों पर गमभीर है जैपूर से भी शर्मा के साथ बिरो रिपोर्ट समाचार प्लस अब ना जाने कब गायों तक चारा और पानी पहुचेगा लेकिन जरा सोचिए जिन लोगों ने अपने गाउं में कई दश्कों से कभी पानी की पाइपलाइन देखी ना हो वहाँ टूटियों से पानी के धारा बहने लगे तो लोगों के बीच क्या वो दिन दिवाली से कम होगा बिलकुल नहीं जिर पोट देखे जशन है जीत का जशन है सपनों के पूरा होने का जशन है बादों के पूरा होने का जशन है दश्कों के इंतिजार के खत्म होने का तोकी नगर परिशद के सबसे बड़ी दलित परिवारों की बस्ती है जिसे लोग खारवाल बस्ती के नाम से जानते हैं यहां अजादी के बाद कई चुनाओ हुए कई नेता आये और चले गए लेकिन इस बस्ती की फीड़ा किसी ने न सुनी पिछले 20 सालों से पानी की बूंद गोंद को तरसे इस बस्ती के परिवार एक-एक किलोमेटर दूर से पानी का जुगार करते हैं यहां तक कि स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों की भी पढ़ाई इस पानी के वजह से बाधित रहती है अगर बगवान की दिन निवाज होई जे अकबर बाद साब महार साब की जो पानी आयो मागा पानी पिला है 20 साल मा किस साल से इन बस्तियों के अंदर पानी की लाइन नहीं थी यह दूर दराज यहां से डेट दो किलोमेटर की दूर जाते दे रोट किलोज के जाते थे कहीं बच्चे मर भी गए हैं लेकिन आज यहां पर हमारे सांसद महोदे एमेले साब की वज़े से यहां पर आज यह पानी चालू हुआ है जिसके अंदर पूरे बस्ति के अंदर 500 घरों के अंदर खुशी की लहर दोड़ गई है 21 सालों का इंतिसार खत्म हो गया इस बस्ति में पानी की पाइब लाइन बिचा दी गई विलायक अजीत महता ने अपना बादा निभा दिया और पहली बूंदों से बच्चा कैसे प्यास बुझा रहा है ये तस्वीर बताने के लिए काफी है इस बच्चे के लिए किसी चमतकार से कम नहीं कम से कम उसने अपनी जिन्दगी में ऐसा पहली बार जो दीखा है कभी तो जशन जीत से कम नहीं है जशन है पूरी बस्ती में खुशी है और खुशी का इज़ार विधायक का अभार गले में माला के तोर पर दिखाई दिया इस जोरान विधायक अजीत महता ने क्या कहा ये भी ज़रा सुन दे ये किस सालों के अंदर इस बस्ती के अंदर पीने के पानी की कोई लाइन नहीं थी कोई विवस्ता नहीं थी दूर दौराज जाकर इन लोगों को पानी भणना पड़ता था मैं नगरपरिशत चुनाओ के अंदर इस दलिद भस्ती खारवाल भस्ती के अंदर में आया था तो इन लोगों ने कहा वोट तो मैं आपको देंगे लेकिन हमारी तकलीफ है इस तकलीफ को कैसे दूर करेंगे तो मैंने इन से का था कि चुनाओ के बाद चाहिए विधायक कोस से मुझे इस दलिद खारवाल भस्ती में पानी पिलाना पड़े आतम कर दिया टॉंक से जियाउदीन खान के साथ बियरो रिपोर्ट समाचार प्लस ऐसी खबरे बहुत कम आती है अगर वाकर में हर विधाय किस तरीके से काम करने लगे तो गाउं का रोप बदलने में भला कितना वक्त लगे आगे बढ़ते और विवादों से घिरे आशराम ने एक और बयान दे दिया है आसाराम ने कहा कि कानून अंधा है एक लड़की के चकर में कानून अंधा हो गया और ये कहते हुए कानून को ही कटगरे में खरा कर दिया क्या कुछ कहा जरा सुने इसने भी आप उपका है इसमान से कबाओ जिमर में इलाज लेंगी जब भंदे कानून ने इस लड़की के कहने से लगफ बेच्या मेजी की चीजिए अभी आपके कानून होंदा है और ये किस में उसको कानून अंधा है तुगाल कोटरी को बैकूंट बताने वाले आसाराम आज कहते हैं कि कानून अंधा हो चला है शर्मनाग बयान सिर्फ बाबा ही नहीं दे रहे नेता भी दे रही है कोटा में शिक्षा को लेकर लाड़पुरा विधायक ने क्या कुछ बयान दिया यानि कि भवानी सिंग राजावत ने जरा सुने है मैं तो यहां तक कहना चाहूंगा कि ब्यार के शात्रों को कोटा में परवेश देना बंद कर देना चाहिए रेस्टिकेशन करके उनके टीसी काटके फीस उनको वापिस दे देनी चाहिए और कोटा से उनको विधा कर देना चाहिए एक मचली पूरे तालाब को गंदा करती है तो यह ब्यारी मचलिया पूरे तालाब को गंदा कर रही है और आशंगा मुझे यहां तक है कोई कनिया जवारलाल नहरू यूनियूर्सिटी की तुरह कोई बिहारी कनिया यहां पेदा नियोज यह तेभी करने लग जाए यह तो अपरादी प्रवर्ती ही है तो इसको गंबीर तासिल लेना हो तो भवानी सिंग राजावत ने बयान दिया इसी से जोड़ी एक बड़ी ख़बर इस वक्त मिल गया है कोटा में बिहार के चात्री की हत्या से जुड़ाई बामला और बिहार के उप्व मुत्यमंत्री तेजस्वी यादव ने खत लिखा और तेजस्वी यादव घटना को अ जो मामला कोटा में करमाया एक चात्र के मौत हुई अब ये मामला बिहार तक जापा हुचा है बिहार से उप्व मुक्यमंत्री तेजस्वी जो कि लालू प्रसाद यादव के बेटे हैं उन्होंने मुक्यमंत्री वसुन्दा राजे को खत लिखा और कहा कि ये घटना अमान भी है इसकी वज़े से छात्र जो हैं वो कमफर्टेबल महसूस नहीं कर रहे और जो दोशिय उनके खिलाफ कठोर कारवाई होनी चाहिए ये लाटर वही है जो इस वक्त हम आपको दिखा रहें और आज ही ये लाटर लिखा हुए तारिक तेरा पांच दोहजार सोला यानि क आज ही का दिन पेजस्वी जो की उप मुख्यमंत्री वहाँ पर है उन्होंने मुख्यमंत्री को यानि कि मुख्यमंत्री वसंदा राजय को पत्र लिखा और कहा कि ये घटना जो पूटा में घटी है वह अबान विय है और जो दोशिय उनके खिलाफ कठोर कारवाई होनी च तो यहाँ पर लेटर एक लिखा गया और उसमें कारवाई की बात यहाँ पर की गया और कारवाई करते हुए ये भी कहा गया कि आप अगर कारवाई करेंगे तो शायद जो बच्चे हैं उनके अंदर थोड़ा सा सुरक्षिया की भावना महसूस होगी फिलाहल जो बच्चे हो अज सुरक्षित यहाँ पर खुद को महसूस कर रही है मेरे से होगी प्यूश मेरे साथ जुड़ चूँगे प्यूश इसमें कोई दोराई नहीं की घटना वेह गंभीर है लेकिन बिहार से उत्मुक्यमंत्री का पत्र लिखना किस तरीके से देखते हैं कोटा के अंदर लाडपुरा के विधायक भवानी सिंग राजावत ने बयान दिया उसके बास सवाल ये भी खड़ा होता है कि क्याब सिक्षा नगरी और सिक्षा दोनों ही छेतरवाद के दाहरे में बंदती नजर आएंगी आज की बात में आज के लिए फिलाल इतना ही